तो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? सर क्या बताएं, आज का पेपर करके हमको तो कभी-कभी ऐसा लगता है कि क्या हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा दोस्त, सब कुछ अच्छा हो रहा है। And let me tell you, चार में से एक पेपर ने तो आना ही था टफ, ठीक है, मान लेते हैं वो आ गया और अब हम धूम मचाने वाले हैं। कौन कहता है सिर्फ एफआर और एसएफएम में ही आप 60 प्लस लाके अपने ग्रुप को पार करवा सकते हो? AUDIT और लॉ ने, AUDIT और लॉ ने क्या गुना किया है, AUDIT और लॉ भी आपको एकदम बढ़िया नंबर से पास करा सकते हैं। मैं बताता हूं आपको कितने सारे बच्चे हैं जिनका पिछली बार, और मैं कहता हूं पिछली से पिछली बार, बेसिकली जब से मैंने स्टार्ट किया है, ठीक है, कितने बच्चों का ग्रुप AUDIT और लॉ ने निकलवाया है। And let me tell you, अगर आपने अपने नेक्स्ट 2.5 डेज को एकदम शानदार तरीके से यूज कर लिया, आपको खुद पे गर्व होगा कि AUDIT ने, लॉ ने, इन जैसे सब्जेक्ट्स ने मुझे मेरा ग्रुप पार करवाया, मेरी नैया पार लगाई। आज के पेपर में मैं आपको एक बात बताता हूं, the game will be about the quality. जो इस बच्चे ने क्वालिटी से अच्छे आंसर लिख रखे होंगे रादर देन द क्वांटिटी, उसकी नैया पार लग जाएगी। सो डोंट थिंक लाइक यार मेरा पूरा पेपर नहीं हुआ, मेरा पूरा पेपर एकदम अच्छे से नहीं हुआ। अगर आपने 40 टू 50 मार्क्स, 50 टू 60 मार्क्स का भी ठीक ठाक अटेम्प्ट किया है, आपकी नैया पार लगने वाली है, आपको कोई घबराने की जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं सर सीधा सीधा AUDIT की। अब एसएफएम को भूल जाओ, जैसे आप ब्लैक शॉल्स का फॉर्मूला भूल जाते थे ना बार बार, वैसे ही अब आप एसएफएम को भूल जाओ। अब आपको फोकस करना है AUDIT पे। And I am sharing with you the audit 2.5 days strategy. अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो do like the video, because हमें यही पॉजिटिविटी चाहिए नेक्स्ट 2.5 डेज के लिए। प्लस अगर आप चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दीजिएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं sir. Let's hope for the best result in SFM and trust me, अगर मैं आपको बोल रहा हूं तो प्लीज मेरी बात मान लो। अक्सर ऐसा देखा गया जो आईसीएआई पेपर टफ देता है उसमें लीनियंट चेकिंग करता है, उसमें सारे बच्चे पास हो जाते हैं। फिर जो अगला वाला पेपर होता है ना, उसमें सब लोग इधर उधर देख रहे होते हैं, ये हुआ तो हुआ क्या, ठीक है। तो आपका काम बस ये है कि जो बीत गई सो बात गई, अब आप AUDIT पे फोकस करें। You need to give your best in the next 2.5 days. So get in the mood of essays and ethics, ये बड़ी प्यारी चीज है, इसके मूड में आ जाओ। टेक बाथ, नहा लो धो लो, थोड़े फ्रूट फ्रूट्स खा लो, थोड़ी नैप ले लो and get ready to start by 7 PM। 7 बजे आपकी शुरुआत हो जानी चाहिए। ये ढाई दिन देखने में बड़ा लग रहा है, 2.5 डेज देखने में बड़े लग रहे हैं, बड़ी कैसे खत्म हो जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। तो पूरा प्लान मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा डिटेल में, ध्यान से सुनना। यहां मैंने आपके लिए काफी ब्रेक्स इंकॉर्पोरेट किए हैं ताकि आप अपने टारगेट्स अचीव करते जाए विद फुल जोश। डे वन की अगर मैं बात करूं, यानी आज के दिन की, आपने फोकस करना है professional ethics, peer review, quality review, SQC 1, SA 220। ये आपकी झोली में लगभग 20 नंबर देके जाएगा ही जाएगा, ठीक है। इसमें मैं आपको एक बात और बता देता हूं, देखो मेरा तो ये मानना है लास्ट 1.5 डेज हो या 2.5 डेज, जो क्वालिटी सेल्फ स्टडी से निकलती है, सेल्फ एनालिसिस से निकलती है, उसका कोई तोड़ नहीं है। बट अगर आपको लगता है नहीं सर हमको एक किक स्टार्ट चाहिए, हमको एक मजेदार शुरुआत चाहिए, तो आप मैराथन लेक्चर भी अटेंड कर सकते हैं। It will be live on this YouTube channel. तो भी मैंने कहा था सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो ताकि आप रेडी हो जाओ उस मैराथन लेक्चर के साथ, ठीक है। सो मैराथन में भी हम ट्राई करेंगे यही तीनों तीनों टॉपिक्स करें। पहली प्रायोरिटी पे प्रोफेशनल एथिक्स, सेकंड प्रायोरिटी पे peer review and quality review and third priority पे अगर टाइम रहा तो SQC 1 एंड SA 220 भी कवर कर लेंगे। रात को आपने 12 बजे तक सो जाना है किसी भी हालत में, ठीक है।
एंड डे टू, अगर मैं कल की बात करूं तो सुबह साढ़े छह बजे उठ जाना, I think six thirty, six hours thirty minutes की नींद काफी है आपके लिए। And start your study by seven A M. Again आप दिन की शुरुआत करेंगे थोड़े फ्रूट्स के साथ, पानी के साथ, to get the energy to kick start your day. तीन घंटा आपने तीन टॉपिक्स करने, बड़े प्यारे प्यारे टॉपिक्स हैं, कंपनी AUDIT, कारो 2020, स्केड्यूल 3, ये पांच से दस नंबर आपके पेपर में दे देंगे एंड तीन घंटे में आपने इनको निपटाना है। सर ब्रेकफास्ट कब करें? ब्रेकफास्ट के लिए आप बीच में थोड़ा बहुत टाइम निकाल सकते हैं, अगर निकालना चाहे लगभग आप एक घंटा निकाल सकते हैं। इस एक घंटे के अंदर आप नहा लेना, ब्रेकफास्ट वगैरह कर लेना और ये तीन टॉपिक्स भी आपके सात से दस के बीच में हो जाने चाहिए। कंपनी AUDIT को मेरे को लगता है आपको डेढ़ घंटे से ज्यादा नहीं लगेगा। कारो 2020 जो है लगभग आधे घंटा लेगा, तो लगभग दो घंटे में आपके ये हो जाएंगे। प्लस स्केड्यूल थ्री की बात करूं तो इसमें ना ज्यादा दिमाग मत लगाना, बस रीड करके चले जाना, क्योंकि आप एफआर में ऑलरेडी कर चुके हो और जो बचा कुचा टाइम है उस टाइम पे आप रेडी हो सकते हो। अब आता है सर नेक्स्ट पॉइंट दो घंटे का। इस दो घंटे में आपने क्या करना है, ऐसे सेवन हंड्रेड की सीरीज जो कि आपको लगभग पांच नंबर और दे जाएगी पेपर में। फिर आपने पंद्रह मिनट का ब्रेक लेना है, सवा बारह से सवा दो के बीच में आप सेबी एलओडीआर करेंगे। सेबी एलओडीआर के रेगुलेशन नंबर 24 जो मटेरियल सब्सिडरी है उसके क्वेश्चंस अच्छे से करके चले जाना। उसमें आईसीआई ने एक दो ट्रिकी क्वेश्चंस डाल रखे जिसमें 705, 706, 701 इन सबका मिश्रण कहीं ना कहीं वो कर देते, तो उस तरह के क्वेश्चन प्लीज क्वेश्चन बैंक से देख के जाना, ये भी आपको पांच नंबर पेपर में दे जाएगा। फिर आप अपना लंच टाइम पे आए जाएंगे एंड इसके बाद लंच के बाद आप करेंगे 45 मिनट का एक सेशन जिसमें आप AUDIT ऑफ सीएफएस करेंगे पांच नंबर। दो AUDIT ऑफ सीएफएस पिछले दो तीन अटेम्प्ट से ऐसे ही लगातार पूछा है, so may not be that important from exam point of view, but एक बात बताओ, जब ढाई ढाई दिन मिले ही हैं तो कोई चीज छोड़नी क्यों है, सारे नंबर बटोर के चलते हैं। तो यहां पे भी आपको पांच नंबर मिल सकते हैं पेपर में, तो आप पैंतालीस मिनट का ये सेशन जरूर करके जाइएगा। अब आता है सर नेक्स्ट टारगेट, चार से साढ़े छह बजे का जो शुभ मुहूर्त है, ठीक है, इस शुभ मुहूर्त में सर हम क्या करेंगे, तीन topic, internal audit, management audit, operational audit, ये तीन टॉपिक आपने करने हैं। साथ ही साथ आप ऐसे 600 की सीरीज करेंगे। सर 600 की सीरीज के लिए कोई और जुगाड़ भी बताओ, मैं बताता हूं। जब आप AUDIT ऑफ सीएफएस कर रहे हो, ठीक है, ये वाला टॉपिक अगर चाहो तो 600 वाला जो ऐसे है वो इसके साथ साथ कर लेना, ठीक है, भले ही 15-20 मिनट एक्स्ट्रा लग जाए। इसी तरह जब आप आगे जाके ऐसे 500 की सीरीज करोगे, 500 की सीरीज कितने गई, 500 500 500 मैंने डाली तो थी, ये रही, 11 से 2 का जो शुभ मुहूर्त है उसमें है। अगले दिन इसमें आप 500 के साथ साथ अगर चाहो तो 620 करके चल सकते हो। सर 610 का क्या करें, 610 को आप इंटरनल AUDIT के साथ कर सकते हो। It was asked last time by ICAI, तो समझदार को इशारा काफी है, ऊपर ऊपर से एक बार एक लेवल पे देख जाना, एटलीस्ट क्वेश्चंस तो करके जाना ही जाना। अब जब शाम हो जाएगी साढ़े छह से सात आधा घंटा ब्रेक ले सकते हो। फिर टहल के जब आप घर पे वापस आओगे, ठीक है, चिड़ियों की चहचहाहट सुन के जब आप घर पे वापस आओगे, अगेन आपने दो घंटे का एक बढ़िया सा सेशन लगाना है। सर इस सेशन में हम क्या करेंगे, तीन धुआंधार topic, due diligence, investigation, forensic audit. मुझे लगता है आपके एग्जाम के लिए ये दो टॉपिक्स तो अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है, ड्यू डिलीजेंस और इन्वेस्टिगेशन, इनमें कोई काम चोरी मत करना। फॉरेंसिक AUDIT को भी अच्छे से कर लेना। सर आप कहना क्या चाहते हो? यार देखो मैं इतना कहना चाहता हूँ, ढाई दिन है, क्यों काम चोरी करनी, अच्छे से करना, बट हाँ इनको प्रायोरिटी पे अच्छे से बिल्कुल और ज्यादा अच्छे से करना, ठीक है। अब आता है सर डिनर वाला टाइम, नौ से साढ़े नौ, आधे घंटा का टाइम आपको मिलेगा डिनर पे। थोड़ी देर अपनी फैमिली के साथ अच्छी अच्छी बातें करना, गुफ्तगू करना, मजा आ जाएगा, ठीक है। थोड़ा अपने मम्मी पापा को ऐसे गुशी गुगी गुशी गुशी करके प्यार से अच्छे से, ठीक है, मजा आएगा। मतलब you will should spend some good time with your family because that will give you energy, that will keep you energized. अब आएगा सर एक और session, last session of the day. दिल पे बोलो ऑल इज वेल, आज का दिन भी निपट गया। एंड 9:45 टू 10:30 आपने करना है पीएसयू AUDIT. ये आपको अगेन 30 टू 45 मिनट्स लेगा, दे देना चुपचाप और निपटा देना। फिर अगेन आपको आज मैं सात घंटे की नींद दे रहा हूं, मजा आ जाएगा, फुल ऑन अच्छी नींद लेंगे, फुल ऑन अच्छी रेस्ट लेंगे। Then again good morning, now this is your third day. अब आपने दो टॉपिक्स करने, बैंक AUDIT, एनबीएफसी AUDIT, ये लगभग दस नंबर देंगे। एंड इसको करने के लिए in the history of audit exam पहली बार मैं साढ़े तीन घंटे दे रहा हूं। तो ये साढ़े तीन घंटे में आपका फोकस सिर्फ कॉन्सेप्ट्स की रिवीजन पे नहीं, क्वेश्चन बैंक में भी जो आपने अच्छे क्वेश्चंस मार्क कर रखे हैं उनको करने पे भी होना चाहिए, बिकॉज तभी तो मजा आएगा गुरु, तभी तो अच्छे नंबर आएंगे गुरु, अच्छे से फोकस करेंगे गुरु। तो ये आपने करके चलना है। फिर आप ब्रेक ले सकते हो दस से ग्यारह का, एक घंटे का। फिर आप पांच सौ की सीरीज करेंगे, पांच सौ की सीरीज के लिए आपको तीन घंटे मैंने दिए हैं। एक लेवल पे एसेज में आपका फोकस होना चाहिए, जस्ट रीड द कॉन्सेप्ट्स। जहां मैंने मेमोरी टेक्निक्स आपको बता रखी है उनको क्विकली क्विकली गो थ्रू करके जाना, रिलेट कर लेना विद द कॉन्सेप्ट ताकि एग्जाम में याद आती रहे। प्लस आपका major focus in the standards on auditing should be on the questions, जो मल्टी डिसिप्लिनरी ट्रिकी क्वेश्चंस है उस पर आप एक लेवल पे फोकस करके चल सकते हो, ठीक है सर। अब आएगा लंच टाइम दो से लेकर दो पैंतालीस तक का, 45 मिनट्स का लंच टाइम है, अच्छे से यूटिलाइज कीजिएगा। After the lunch you will get another 2.5 hour session, and इस सेशन में करेंगे बाकी बचे हुए ऐसे, दैट इज 200 की सीरीज और 400 की सीरीज। ये 200 की सीरीज में से भी पक्का पक्का एक क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा, किस्मत अच्छी रही तो दो भी आ सकते हैं, बट ये सीधे सीधे क्वेश्चन होते हैं तो आपको इसमें स्कोर करने में आसानी रहेगी। इसी तरह 400 की सीरीज काफी टाइम से पेंडिंग है तो इसको भी आप अच्छे से करके चलेंगे। देन अगेन आधे घंटे का ब्रेक। कभी कभी अंदर से फीलिंग नहीं आ रही हम कितने लकी हैं, इतने सारे ब्रेक तो AUDIT की हिस्ट्री में किसी को मिले ही नहीं, तुमको तो हर टॉपिक के बाद आधे घंटे का ब्रेक, पंद्रह मिनट का break. Enjoy the break, enjoy the studies in the next two days. Now start by 6 PM and start covering the following topic. अब मरियल मरियल टॉपिक दे रहा हूं, चुपचाप इनको अच्छे से कर लेना। Audit in an automated environment, पूरा 40 मिनट्स की तो रिवीजन वीडियो यूट्यूब पे, जिसको देख के आपको सब याद हो जाता है। चैप्टर टू, चैप्टर थ्री मरियल मरियल से चैप्टर है, इसमें एक हिंट दे सकता हूं, चैप्टर टू पिछली बार आया था तो चैप्टर थ्री इस बार के लिए थोड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ऐसे थ्री हंड्रेड की series again for a long time it has not been asked, three twenty पिछली बार आया था तो बाकी तीन सौ की सीरीज पे भी आप अच्छा फोकस करके चल सकते हैं। आखिरी में फिर आपको सात घंटे की नींद मिल जाएगी। कितने लकी लोगों मैं क्या बताऊं, मुझे तो थोड़ी थोड़ी ईर्ष्या हो रही है तुम लोगों से, ठीक है। एसएफएम का पेपर तो मेरे टाइम पे भी टफ आया था, बट उसके बाद ढाई दिन थोड़ी मिले थे AUDIT में रिकवर करने के लिए, टाइम ही नहीं था। बट आप तो बड़ी जल्दी रिकवर करके, इतने अच्छा आपको भला इंसान मिला है सामने, आप उसको देख रहे हो। अब आओ सर, ये क्या पार्टी वाला दिन आ गया है फाइनली, अब आप फोड़ने वाले हो AUDIT में। Good morning, it's the exam day.
तीन घंटा आपने दो ही टॉपिक करने हैं, इंश्योरेंस AUDIT, टैक्स AUDIT। कितना टाइम मिल रहा है यार तुम लोगों को, सत्तर अस्सी ले आओगे ऐसा लग रहा है। दस नंबर के ये आएंगे। Once again you have to go through these topics because इनको टॉपिक को पढ़े हुए आपको थोड़ा टाइम हो गया। प्रोफेशनल एथिक्स के जितने भी क्लॉजेज हैं नंबर्स के साथ उनकी डिस्क्रिप्शन अच्छे से रिवाइज कर लेना। इनकी जो मैजिकल लाइन होती है, सर मैजिकल लाइन का क्या मतलब है, जैसे हम बोलते हैं clause one part one first schedule क्यों लाया गया है? To protect the public interest, to safeguard the public interest from the unqualified accountants, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं बोलता हूं clause two part four first schedule जो अदर मिसकंडक्ट वाला है, a CA is expected to maintain highest standards, ठीक है, तो in his normal life because any deviation from the same will expose him to other misconduct. तो वो सारी बातें आपने मैजिकल लाइंस साथ साथ क्लॉजेस के रिवाइज करनी है लास्ट डे पे। साथ ही साथ audit in an automated environment को आप वापस देखेंगे because one of the very important chapters, very scoring chapters. Plus जितने भी स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग के क्वेश्चंस हैं लास्ट थ्री आरटीपीज और एमटीपीज के, इनको भी आप देख के जाएंगे, इनमें से रिपीटेशन होने के चांसेस काफी ज्यादा रहते हैं। सो यार this will be your last thing that you need to go through. Now you are all set for the exams, आप एकदम रेडी हैं। Reach the exam hall on time and perform well. So wish you the best. And end में वही कहूंगा, हमेशा कहता हूं खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे, बट एग्जाम रूम में आप खुशी से लिखेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। सो वीडियो अच्छी लगी हो तो do give it a like and yes stay subscribe to the channel for more such exciting planners for all of you. And अपने आप से, मेरे से और इस मैं तो कहता हूं पूरे जहान से एक कमिटमेंट जरूर कर दो आज एसएफएम के पेपर के बाद, AUDIT में तो सिक्सटी प्लस स्कोर करेंगे ही करेंगे, ठीक है। सो ऑल द बेस्ट, सात बजे मिलते हैं मैराथन में। कहां गया, कहां गया, कहां गया?